जब आपको रोकने के सारी तरीके नाकाम हो जाएं तो लोग आपको पागल कहने लग जाते हैं जिसे सोच सोच कर ना जाने तुम अपना कितना समय बर्बाद कर देते हो। और इतना जिद्धी बनाओंगा कि कोई भी तुम्हें जुखा न सके। लेकिन इस सबके लिए तुम्हें पागल बनना होगा। एक लाइन में कहा जाए, तो हाँ, मैं आज तुम्हें पागल बनाऊंगा, वो पागल नहीं जिसे तुम मरीज के तोर पर देखते हूँ, मैं तुम्हारे अंदर उस पागलपन को जगाऊंगा, जो तुम्हें इस दुनिया के फैसले के खिलाब जाने का साहस देगा, एक ऐसा पागलपन, जिसमें ना नींद की चिंता होती है, ना सुक का लोव होता है, ना माया भटकाती है और ना किसी का साया साथ देता है, एक सर्फिरे मुसाफिर की तरह तुम्हें जिंदा दिल बनना होगा, एक इतिहास रचना होगा, क्या तुमने कभी किसी पागल इंसान को उसे कुछ फर्क नहीं पढ़ने वाला, ठीक इसी तरह जब तुम अपने कैरेक्टर में इतना पागलपन भर लेते हो, तब तुम्हारी काम्याबी के रास्ते धीरे-धीरे खुलने लगते हैं, तुम्हें दुनिया की बातों से, गालियों से, या तानों से फर्क पढ़ना बंद हो जाता है, तुम्हारा कोई इस्तेमाल नहीं कर पाता, तुम्हें कोई धोखा नहीं दे पाता, तुम्हें बस अब तुम्हारी मंजिल, तुम्हारा रास्ता नजर आता दिखाई देता है, जिस तरह एक पागल इंसान में दर्द को महसूस करने की बहुत कम छमता होत बिल्कुल ना के बराबर, ठीक उसी किस्म का पागलपन जब तुम्हारी अंदर होता है ना, तब तुम किसी भी चीज से नहीं डरते, ना तुम्हें रिया के लेटेश्ट रील से फर्क पड़ता है, और ना तुम्हें रात पर जाकर अपने काम को करने के तकलिफ से कोई फर् गुस्ताउं क्या ये पागलपन सिर्फ आसी की में दिखाना जायज है, क्या ये पागलपन ना जायज हरकतों को दरसाने के ही लायक है, क्या पागलपन बस अपनों से लड़ने और घटिया जिदों को पूरा करने के लिए ही बोला गया है, नहीं दोस्तों, बिल्कुल भी जिन्दगी में एक बात हमेशा याद रखना इंटेलिजेंट लोग जिनकी कहानियों से इंस्पायर होते हैं असल में वो पागल लोगी हैं जो उस कहानी के हीरो होते हैं तभी तो दस्वी क्लास में फैल हुए सचिन तेंदुरकर की बायोग्राफी महराश्टर के इस्टोरिकल बुक का पहला चैप्टर है सायद तेंदुरकर साहब में वो पागल पनी था जिसने उन्हें अपने देश के लिए 24 साल तक खेलने के लिए श्ट्रोंग बनाया स्रीकलाम साहब में भी वो पागल पनी था जिसने उन्हें एरफोर्स से रिजेक्ट होने के बाद भी हतास निरास और हार मानने नहीं दिया और एक महन सैंटिस्ट की पद्वियों पर पहुँचा दिया वैसे इन पागलपन के किस्सों में एक किस्सा तो सुनना बनता है जो आपकी आँके खोल देगा एक लड़का जिसे फुटबोल का बड़ा सोग था उसे एक दिन भहुत बड़ा फुटबोलर बना था लेकिन वो दिल की बिमारी और पैर की कमजोरी से परिशान था और जैसा कई सक्सेस्पुल लोगों के साथ हुआ था वैसे ही इसे भी डोक्टर ने साफ कह दिया था कि ये लड़का कभी भी फिल्ड पर नहीं उतर पाएगा और अगर ऐसा हुआ तो ये मर जाएगा लेकिन उस पागल लड़के को क्या फर्क पड़ने वाला था डोक्टर की बाते उस पर बेहसर हो गई उस लड़के ने अपने दिल का उपरेशन कराया और फिर उत्रा मैदान पर और फुटबोल के एतिहास को ही बदल कर रख दिया और आज वो लड़का दुनिया का सबसे हाइश पेड एथलीट है मैं बात कर रहा हूँ फुटबोल के लेजेंड लियोनेल मैसी की जिसकी दीवान की दुनिया में इस कदर है कि फुटबोल के डाई आर्ट फैंस इन्हें भगवान मानते है अगर इन सभी में वो पागलपन वो जिद नहीं होती अगर इने भी लोगों की बातों से फर्क पढ़ना सुरू हो जाता तो सायद आज ये लाकों करोडों लोगों की इंस्पिरेशन नहीं होते कोन कहता है नैचर और सिगनेचर कभी बदलता नहीं बस एक चोट की जरुवत है अगर उंगली पर लगी तो सिगनेचर बदल जाता है और दिल पर लगी तो नैचर बदल जाता है अगला एक साल सिर्फ और सिर्फ एक साल पागलपन को सोब दो खुद के किरदार को पागल बना लो एक ऐसा पागल सरफिरा जो आप नए आयतिहास रचने को तयार है एक ऐसा पागल जवान जो आप सिर्फ अपनी काम्यावी के पीछे भागने को तयार है एक ऐसा पागल राही जिसे अब कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि उसके रास्ते में कितने काटे हैं कितनी मुस्किले हैं कितने विरोधी हैं और कितने अवरोधी हैं टू बी वेरी ओनेस्ट पागलपन वाली महनत और सिद्धत तुम्हें इतना काम्याब कर दे कि गालियां देने वाले भी तुमारे लिए तालियां बजाने को मजबूर हो जाएं सायद इस एक साल के पागलपन से तुम इतना कुछ अचीव कर जाओ जो दूसरे लोग पूरी जिन्दगी में नहीं कर पाते किसी भी आंदी तूफान की परवा किये बगर ये एक साल अपनी जिन्दगी को बनाने में लगा दो अगले एक साल बाद जब भोस में आओगी तब तुमारी किसमत और काइनात दोनों चमकती नज़रे